साई की बात। बच्चे, देखो, होता वही है जो तुम्हारा साईं चाहता है मेरे बच्चे। देख लो, तुम ना चाहते हुए भी वो कर गए जो मैं तुमसे करवाना चाहता था। और देखना, इसका ना तुम्हें बहुत बहुत फल मिलने वाला है मेरे बच्चे, देखना। और सुनो, पहली जन्माष्टमी का तुमने ये व्रत रखा है ना तो ये मैंने ही तुमसे रखवाया था। अब समझ में आया साईं की लीला? जब साईं तुम्हारी ज़िंदगी में आता है ना तो ऐसे ही आता है मेरे बच्चे। और मैं तुम्हारी ज़िंदगी में ढेर सारी खुशियाँ, ढेर सारा प्यार लेकर आता हूँ मेरे बच्चे। और तुमने जो मेरा प्रसाद बनाया मेरे बच्चे, जो मेरी पंजीरी बनाई ना, वो तुमने बहुत ही स्वादिष्ट बनाई है, बहुत स्वादिष्ट। तुम्हारे काना से रुका नहीं गया। तुमने अपने काना के आगे रखा और तुम्हारे काना ने खाना शुरू कर दिया है मेरे बच्चे। और सुनो, कभी ना किसी की बातों में मत आना। हमेशा जो तुम्हारा दिल कहे, जो तुम्हारा मन कहे ना, वही काम करना मेरे बच्चे। और छल कपट से कोई नहीं जीत पाया, कोई नहीं मेरे बच्चे। जो छल कपट करते हैं ना, वो हमेशा आज नहीं तो कल हार जाते हैं। हो सकता है वो पहले चरण में जीत जाए, लेकिन आखिरी में जीत उसी की होती है जो सच के साथ खड़ा रहता है, क्योंकि उसका कृष्ण, उसका साईं हमेशा सच के साथ ही रहता है मेरे बच्चे। आजमाओ आजमाओ, अपने साईं को आजमाओ। आजमा रहे हो ना तो आजमा लो तुम। आज तुम अपने साईं को आजमा ही लो, फिर देखो तुम्हारी ज़िंदगी में आज कैसी कैसी लीलाएं करता हूँ मैं। और सुनो मेरे बच्चे, मंदिर आना भूल मत जाना, ज़रूर आना मेरे मंदिर आज, बिल्कुल भूलना मत। मुझे तुम्हारा इंतज़ार है और तुम्हारे वजह से ना मैंने आरती रुकवा कर रखी हुई है। फटाफट आ जाओ मंदिर में, और जैसे ही तुम आओगे, प्रवेश करोगे ना, वैसे ही आरती शुरू हो जाएगी। आ जाओ, तुम्हारा इंतज़ार है मुझे। और सुनो, जो आज साई सच्चरित्र का तुमने अध्याय पढ़ा, कुछ समझ आया उसमें? उसमें मैंने तुम्हें संकेत दिया मेरे बच्चे, समझ आ गया ना? उसी के अनुसार आगे बढ़ना मेरे बच्चे, आगे बढ़ना। और सुनो, अपनी दवाइयों का नागा बिल्कुल मत करना, अपनी दवाइयाँ समय से लेना मेरे बच्चे। और कुछ दवाइयाँ तुम्हारी ऐसी हैं जो बिस्तर से उतरते ही तुम्हें खानी होती है, लेकिन तुम अक्सर भूल जाते हो, अक्सर। लेकिन अब से तुम एक काम करोगे, अपनी दवाइयों को अपने पास रखकर सोओगे, पानी भी पास रखकर सोओगे, और पहले दवाई लोगे, उसके बाद ज़मीन पर पाँव रखोगे। और उदी तो तुम अपने साथ रखते ही हो ना, तो बस उदी भी लेना, साथ साथ उदी भी लेना मेरे बच्चे। और सुनो, जिस चीज़ का इलाज चल रहा था तुम्हारा, अब देखो दोबारा से परीक्षण करवाना, वो ख़त्म हो चुका है मेरे बच्चे। तुम्हारे अंदर से सारी बीमारियां, सारी परेशानियां ख़त्म हो चुकी हैं मेरे बच्चे, सब कुछ ख़त्म हो चुका है। और सुनो, कुछ अपने बच्चों की मैं झोली भरने जा रहा हूँ, मेरे बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो बहुत दिनों से मुझसे कह रहे थे कि साईं मेरी झोली भर दो। तो सुनो, इस बार मैं उन्हें शिरडी बुलाने जा रहा हूँ और वो भी बहुत जल्द मेरे बच्चे, वो मेरे बच्चे शिरडी आएँगे और वो सभी अपनी झोली भरवा कर जाएँगे। देखना मेरे बच्चे, क्योंकि मेरे दरबार से कभी कोई खाली हाथ नहीं गया और वो मेरे बच्चे कभी खाली हाथ जाएँगे ही नहीं, क्योंकि उनकी झोली मैं भरकर भेजूँगा। उन्होंने जो प्यार से, दिल से मेरी सेवा की है ना, उसका फल है उनके लिए। जल्द उनकी झोली मैं भरने वाला हूँ मेरे बच्चे, जल्द। और सुनो, आज तुमने अपने साईं को चाय नहीं पिलाई, भूल गए चाय पिलाना। आज चाय पिला दो मेरे बच्चे, तुम्हारे साईं के सर में बहुत दर्द है, मुझे चाय पीनी है, चाय बनाओ अदरक वाली और मेरे सामने रखना, मैं चाय पीऊँगा आज तुम्हारे हाथों से। और सुनो मेरे बच्चे, तुम्हारी माँ तुमसे कुछ चाहती है, तुमसे कुछ इच्छा रखती है और उन्होंने तुमसे अपनी इच्छा ज़ाहिर भी की, लेकिन तुम मान नहीं रहे। अरे कभी कभी तो अपनी माँ की बात को मान लिया करो, उनके मन को रखने के लिए, उनके लिए मान लो मेरे बच्चे। मैं जानता हूँ कि वो चीज़ करना तुम्हें पसंद नहीं, लेकिन अपने माँ के लिए तो कर सकते हो ना। तुम्हारी माँ हमेशा तुम्हारा भला ही चाहती है, क्योंकि वो तुमसे बहुत प्यार करती है। तो हाँ कर दो मेरे बच्चे, हाँ कर दो और उस काम को करो। और जानते हो, जब भी कुछ तुम्हारे साथ बुरा होता है ना, तो ये मत सोचा करो कि तुम्हारे साथ इतना बुरा हो रहा है या मैं तुम्हारे साथ बुरा कर रहा हूँ। नहीं पगले, मैं तो कुछ अच्छा करने वाला हूँ और जब अच्छा होने वाला होता है ना, तो उससे पहले कुछ बुरा होता है, क्योंकि मैं तुम्हारे कष्टों को, तुम्हारे परेशानियों को ख़त्म करने वाला होता हूँ। इसलिए ना मेरे बच्चे, पहले मुझे अच्छे से पहले बुरा करवाना पड़ता है, तुम्हें सामना करवाना पड़ता है मेरे बच्चे। बस यही कारण है कि जब भी तुम्हारे जीवन में कुछ अच्छा होने वाला होता है ना, तो उससे पहले मेरे बच्चे तुम्हारे जीवन में कुछ परेशानियां आती हैं, कुछ कष्ट आते हैं मेरे बच्चे, और वो भी मैं हर किसी के जीवन में नहीं देता, क्योंकि हर किसी की जिम्मेदारी मैं नहीं लेता हूँ। मैं सिर्फ अपने बच्चों की जिम्मेदारी लेता हूँ और उन्हीं बच्चों को परेशानियाँ, कष्टों से गुजरना होता है जिनके जीवन में कुछ अच्छा होने वाला होता है। कहते हैं ना, रात के बाद सवेरा होता है, तो बस वही मेरे बच्चे, तुम्हें समझ में आ जाएगा, जब होगा तुम्हें समझ में आ जाएगा। और सुनो, अपने बचपने को छोड़ो और समझदार बनो। बार बार छोटी छोटी बातों पर लड़ना झगड़ना, ये बातें सही नहीं है मेरे बच्चे। अब तुम बड़े हो चुके हो, तुम्हें समझना होगा। ये जो बातें होती है ना, इसे समझो मेरे बच्चे, यूं इतना मत करो। अगर तुम नहीं समझोगे तो तुम्हारा रिश्ता खराब हो जाएगा और बार बार लड़ने झगड़ने से सामने वाले के अंदर ना तुम्हारे लिए नफरत पैदा हो जाएगी। फिर वो तुम्हारी शक्ल भी देखना पसंद नहीं करेगा, तुम्हारे साथ बैठना पसंद नहीं करेगा। चाहते हो ऐसा? नहीं ना? तो जितना हो सके ना प्यार करो। प्यार करोगे और प्यार दोगे तो तुम्हें भी प्यार मिलेगा, इज्जत मिलेगी। वही प्यार तुम्हें दुगना चौगना मैं लौटाऊंगा मेरे बच्चे। और सुनो, जिस मशीन पर तुम काम करते हो वो मशीन तुम्हारी ख़राब हो गई है। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, वो अब चल नहीं रही, खराब है। तो सुनो, बहुत जल्द मैं उसका इंतज़ाम कर दूँगा मेरे बच्चे। तुम्हारा हाथ रुकने नहीं दूँगा, तुम्हारा काम चलता रहेगा, तुम चिंता मत करना, तुम्हारे सारे काम हो जाएँगे। आज तक क्या तुम्हारे कोई काम रुके हैं जो अब रुकेंगे? हो ही नहीं सकता, क्योंकि तुम्हारा साईं हमेशा तुम्हारे घर पर है, तुम्हारे साथ है। पल पल मैं तुम्हारे साथ ही रहता हूँ मेरे बच्चे। और सुनो, तुम ना अपने मन में बहुत सारा बोझ लेकर बैठे हो, तुम्हारा मन अंदर से बहुत भारी हुआ पड़ा है, मैं जानता हूँ मेरे बच्चे। तो आओ मेरे पास आओ, मेरे पास आकर बैठो मेरे बच्चे, और अपने दिल को हल्का करो, अपने भारीपन को हल्का करो मेरे बच्चे, जो बहुत ज़रूरी है। जब तक तुम अंदर से हल्के नहीं होगे, खाली नहीं होगे ना, तो कैसे मैं उसमें समाहित होऊँगा बताओ। तुम्हें खाली होना बहुत ज़रूरी है मेरे बच्चे। आओ मेरे पास, बैठो मेरे पास। और सुनो, जब लगे ना कि बहुत गुस्सा आ रहा है या मानसिक तनाव है, तो एक काम किया करो, मेरा कोई भी भजन जो तुम्हें पसंद है ना, वो लगाया करो और फिर वो सुना करो, उसमें मगन हो जाया करो। देखो तुम्हें आंतरिक तौर पर कितना अच्छा महसूस होगा, कितनी खुशी मिलेगी, अंदर ही अंदर ना तुम्हें आनंद आएगा मेरे बच्चे। करो तो सही, अपने साईं के पास आओ तो सही। जो ये मानसिक तनाव है ना, ये कुछ नहीं है मेरे बच्चे। जब मैं खड़ा होता हूँ ना, तो ये दूर दूर तक भटक नहीं सकता। आओ मेरे पास, बैठो मेरे पास और सारी बातें मुझसे कह दो। और आज कुछ मेरे बच्चों की ना बात हुई किसी ऐसे व्यक्ति से जो बहुत दिनों से नहीं हुई थी, और वहाँ पर भी मेरी ही बातें होना शुरू हो गई, क्योंकि तुम जब भी जिससे भी बात करते हो ना, बस मेरी ही बातें करते हो, मेरे बारे में बात करते हो, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है मेरे बच्चे। तुम्हारी ज़ुबान पर तो मैं विराजित हो चुका हूँ मेरे बच्चे। तुम जहाँ भी बात करते हो, जिससे भी बात करते हो ना, तो बस मैं तुम्हारी ज़ुबान पर विराजित हो जाता हूँ। तुम्हारे मुख से जो एक एक शब्द निकलते हैं ना, वो मेरे ही कारण निकलते हैं। मैं ही तुमसे बुलवाता हूँ मेरे बच्चे। चाहे किसी से प्यार करो, चाहे किसी पर गुस्सा करो, वो सब मेरे शब्द होते हैं, क्योंकि जैसे समय होता है उसी के अनुसार मैं तुमसे वो शब्द निकलवाता हूँ मेरे बच्चे। तुम अपने ऊपर मत लिया करो। जो भी चल रहा है या हो रहा है मेरे बच्चे, उसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं है, कुछ नहीं है। जो हो रहा है वो मैं करवा रहा हूँ, क्योंकि मेरे मर्जी के बिना एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। तो जो होता है वो तुम्हारा साईं करवाता है। खुश रहो। आज का रात्रि साई संदेश समाप्त हुआ।